पूछपूरी में पावस्टार पावन सिंग ने वो पोजिशन हासिल कर ली है जहां पर आप पावस्टार पावन सिंग पर इलजाम लगा कर सुपस्टार तक बन सकते हैं जी हाँ, controversy से उनका दूर-दूर का नाता नहीं रहता है, लेकिन पावस्टार पवन सिंग ने ये कहा है कि controversy उनके भाग्य में है, याने की बदनाम होना उनके भाग्य में. एक बार एक reporter ने पावस्टार पवन सिंग से पूछा कि क्या आपको controversy में अपना नाम घसीतना अच्छा लगता है, तब उन्होंने ये कहा कि नहीं, मुझे controversy से दूर रहना अच्छा लगता है, मैं काम करता हूँ और घर पे जाके सो जाता हूँ, मैं बेवज़े की बातों में नहीं फस्ता, लेकिन controversy जो है, वो मेरे हिस्से आ जाती, कभी कभी मैं जब मुबाइल खोल कर YouTube सर्च करता हूँ, या फिर कोई other website सर्च करता हूँ, तो मैं बहुत दुखी हो जाता हूँ, लेकिन फिर मैंने अपने आपको समझा लिया है, कि बदनामी मेरे भागे का हिस्सा है, मैं उससे अपने आपको अलग नहीं कर सकता, बोजपुरी जगत की होट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना, बिल्कुल ना भूलिए,